हेलो दोस्तों, आज Master In Mathematics एक नई वीडियो सीरीज़ शुरू करने वाले हैं और वो सीरीज़ होगी discrete mathematics, जो आपकी हायर mathematics का एक सब्जेक्ट है। तो अगर आपने हमारे चैनल Master In Mathematics को subscribe नहीं किया है तो जल्दी जल्दी जाकर कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए ताकि इस सीरीज़ की एक भी वीडियो आपसे। तो चलिए शुरू करते हैं discrete mathematics को। ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट को शुरू करने से पहले मैंने हमेशा बताया है, किसी भी चैप्टर को या शुरू करने से पहले तो उसका मतलब ज़रूर समझ लेना चाहिए कि क्या है। तो ये वीडियो लेक्चर जो होगी पहली, इसमें सिर्फ हम introduction करेंगे discrete mathematics का कि ये discrete mathematics क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये कहाँ कहाँ यूज़ होती है और किस वजह से ये जो टॉपिक है, ये जो सब्जेक्ट है discrete mathematics, ये स्टार्ट हुआ है। ठीक है, तो देखते हैं। तो ये प्रॉब्लम्स हैं, क्या है पहली कि finding the shortest path from your home to your friend home. तुम्हारे घर से फ्रेंड का जो घर है उसके बीच में जो सबसे छोटी दूरी है वो ढूँढने के लिए। Drawing a graph with two condition, जो है ग्राफ ड्रॉ करना दो कंडीशन से। यू आर नॉट अलाउड, मतलब कंडीशन क्या है कि तुम्हें अपनी पेन नहीं उठानी है और जो एजेस होती हैं फिगर की वो रिपीट नहीं करनी है। तो जो ये वाला फिगर है ये ट्राई आउट करो और कमेंट सेक्शन में बताओ कि ये बन रहा है कि नहीं, ये दो कंडीशन लगाते हुए। तो थर्ड प्रॉब्लम है, तो how many different combination, कितने पासवर्ड तुम बना सकते हो, खाली आठ alpha numeric character. Alpha numeric character क्या होते हैं, ए से लेकर जेड दोनों ही, अपर केस लोअर केस, ठीक, मतलब कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर, वन से नाइन, ज़ीरो से नाइन, ठीक, और वो एट द रेट, हैशटैग और ये सब भी इंक्लूडेड होते हैं। तो ये हो जाते हैं तुम्हारे अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स। ठीक है, और एक प्रॉब्लम है, कहती है कि इनक्रिप्ट अ मैसेज। इनक्रिप्ट का मतलब होता है कि कन्वर्ट डेटा इनटू कोड। ठीक, किसी डेटा को कोड में बदलते हो ताकि वो इंफॉर्मेशन कोई और ना पढ़ पाए। ठीक, एक मैसेज को ताकि वो डिलीवर करे तुम्हारे फ्रेंड को, and you don't want anybody to read that message. ठीक, तुम्हारे फ्रेंड के अलावा तुम चाहते हो कि और वो मैसेज कोई ना पढ़े, तो तुम क्या सोचोगे कि उस डेटा को मैं कोड में बदल दूं जो तुम्हारा फ्रेंड ही वो पहचान पाए। तो ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, ऐसी प्रॉब्लम की ही वजह से discrete mathematics आई है और इन्हीं सबको वो सॉल्व करेगी। तो देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या कहती है।
तो डेफिनेशन क्या कहती है कि it is the study of discrete object. ठीक, ये किसकी स्टडी करते हैं इसमें? Discrete ऑब्जेक्ट की। अब discrete ऑब्जेक्ट क्या होते हैं? Discrete ऑब्जेक्ट का मतलब ये होता है कि वो चीज़ हमारी काउंटेबल हो, सेपरेबल हो, अलग अलग हो और डिस्टिंक्ट हो। ठीक है, सेपरेट कर सकते हैं और वो चीज़ें अलग अलग हों। ठीक, जैसे कि एग्जांपल अगर हम ले लें पीपल की, ठीक, काउंट कर सकते हैं, ठीक, अलग अलग हैं, सब लोग का बिहेवियर अलग है, फेसेस अलग हैं। ठीक, ऐसे ही होल नंबर है, ज़ीरो से स्टार्ट होंगे, one two three and so on. Two कभी आगे चल के रिपीट नहीं होगा, ट्वेंटी होगा वो पर टू नहीं होगा, ट्वेंटी टू होगा वो टू नहीं होगा, तो वो रिपीटिशन नहीं है, वो चीज़ एक अलग हो जाएगी। ठीक, इसका मतलब वो चीज़ अकाउंटेबल हो, सेपरेबल हो, डिस्टिंक्ट हो, कुछ भी आप कह सकते हो। ठीक है, तो ये है उसकी डेफिनेशन, ये उसकी डेफिनेशन ये कहती है। ठीक है, देखो हमारे पास जो चीज़ें हो सकती हैं वो या तो discrete होंगी या कंटिन्यूअस होंगी। ठीक, जैसे ये discrete mathematics है, discrete ऑब्जेक्ट की है, तो discrete और कंटिन्यूअस में क्या डिफरेंस है वो देखते हैं। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं और समझते हैं कि discrete ऑब्जेक्ट और जो हमारा कंटिन्यूअस चीज़ होती है उसमें क्या डिफरेंस है। तो जैसे जो हमारी जो डिजिटल क्लॉक होती है और एक होती है हमारी एनालॉग क्लॉक, तो जो डिजिटल क्लॉक है वो discrete इन नेचर होती है, जबकि एनालॉग क्लॉक कंटिन्यूअस होती है नेचर में। कैसे? जो डिजिटल क्लॉक होती है उसमें टाइमिंग कुछ ऐसा, एक एग्जांपल ले लेते हैं, कुछ ऐसा लिखा हो, ठीक, nine hour twenty three minute forty two second. ठीक, तो जब डिजिटल क्लॉक में सिर्फ इतना शो होता है, तो इससे जब ये कन्वर्ट होगा, आगे बढ़ेगा एक सेकेंड, तो तुरंत हमें फोर्टी थ्री दिख जाएगा, फोर्टी टू सेकेंड के बाद फोर्टी थ्री, तो उसके बीच का हमें कुछ देखने को नहीं मिलेगा। पर जो एनालॉग क्लॉक होती है जो वो इस तरीके से होती है, जिसमें हमारी आर सेकेंड और मिनट की जो हैंड होती है, ठीक, तो उसमें जब वो सेकेंड चेंज होगा तो वो हमें दिखेगा चेंज होते हुए कि जब ये पूरा कंप्लीट होगा, ठीक, जब ये ज़रा ज़रा सा चेंज होगा तो हमारे मिनट में चेंज आएगा, आर में चेंज आएगा, तो ये हमारी सारी वैल्यूज़ लेगा। ठीक, जब वो चेंज होगा यहाँ से वो अगर फोर से वो फाइव में आता है वो सेकंड, तो ये हमारी बीच की सारी वैल्यूज़ लेते हुए वो आएगा। ठीक, सेकंड का हैंड ये पूरा पहुँचेगा, इसीलिए क्या है इसने, इसने सारी वैल्यूज़ ली हैं, तो ये कंटिन्यूस हुआ। Discrete है, फोर्टी टू के बाद जस्ट फोर्टी थ्री आ गए, बीच के इसके आ, कुछ नहीं लिया, ऐसा यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है। पर यहाँ पे जब ये फोर से फाइव सेकंड पे आया, सेकंड वाली जो हैंड है, तो उसने बीच की सारी वैल्यूज़ को कवर किया है।
तो यही जो डिफरेंस होता है कि discrete और कंटिन्यूस का क्या होता है, और यही होती है discrete mathematics. इसमें हम चीज़ पढ़ेंगे जो कि काउंटेबल, सेपरेबल, एडिशनिंग कुछ भी कह सकते हो होगी। discrete ऑब्जेक्ट होंगे हमारे, इसमें जो स्टडी करेंगे वो किसकी करेंगे, discrete ऑब्जेक्ट्स की करेंगे। ठीक है, तो अब इसका हम सिलेबस देख लेते हैं कि इस सीरीज़ में हम क्या-क्या टच करेंगे। ऊपर ऊपर से कुछ पार्ट्स देख लेते हैं कि क्या-क्या इस सीरीज़ में टच किया जाएगा, किन-किन टॉपिक्स। जो सिलेबस हम कवर करने वाले हैं वो होगा स्टेटमेंट, ठीक है, algebra of proposition, arguments, quantifier, fallacies, poset, totally order set, lattice, principle of duality, Hayes diagram, truth table, Boolean algebra. और ये जो ग्राफ थ्योरी है इसको मैंने अलग लिखा है क्योंकि इसकी जो master mathematics इसकी अलग से सीरीज़ निकालेंगे। ठीक, बाकी जो discrete mathematics है उसमें हम ये सब सिलेबस कवर करेंगे। इसके अंदर भी बहुत सारे पार्ट्स हैं, वो सब भी हम लोग कवर करेंगे। तो ये लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो Like बटन को प्रेस कर लें और हमें बताएं, और अपने दोस्तों में भी share करें जिन्हें discrete mathematics में ना तो केवल नंबर ही लाना है बल्कि उसे अच्छे से समझना है। So stay tuned for our next lecture on discrete mathematics. जय हिंद।